हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में एडवोकेट द्वारा किसी व्यक्ति को भेजी जाने वाली लीगल नोटिस अर्थात advocate notice और कोर्ट द्वारा केस से संबंधित अप्लीकेंट या अपोजिट पार्टी को भेजी जाने वाली नोटिस अर्थात कोर्ट नोटिस के बारे में डिटेल से बताएंगे तथा advocate notice और कोर्ट नोटिस में डिफरेंस भी बताएंगे। इसके साथ साथ advocate notice से होने वाले फ़ायदों के बारे में भी बताएंगे। इस महत्वपूर्ण कानूनी जानकारी को पाने के लिए वीडियो को पूरा व ध्यान से देखें। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो महत्वपूर्ण लीगल नॉलेज और लीगल अपडेट्स को सबसे पहले पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले जान लेते हैं कि advocate notice अर्थात लीगल नोटिस क्या है। तो दोस्तों, जब दो लोगों के बीच किसी बात को लेकर डिस्प्यूट होता है या विवाद होता है तो पीड़ित व्यक्ति अपने वकील के माध्यम से अपोजिट पार्टी को समस्या समाधान के उद्देश्य से एक लीगल नोटिस भेजता है। इसी लीगल नोटिस को हम advocate notice के नाम से भी जानते हैं। इस लीगल नोटिस में एडवोकेट अपने क्लाइंट और उसकी समस्याओं को बताते हुए अपोजिट पार्टी से उसका कानूनी हक एक निर्धारित समय में देने के लिए कहता है और दोस्तों, अन्यथा जो भी उसकी समस्या है उसके समाधान के लिए कोर्ट जाने की धमकी भी देता है। तो दोस्तों, आसान भाषा में कहें तो अपने क्लाइंट की समस्या को कोर्ट के बाहर सुलझाने के उद्देश्य से एडवोकेट द्वारा अपोजिट पार्टी को भेजी गई लीगल नोटिस ही advocate notice कहलाती है। अब जान लेते हैं कि कोर्ट नोटिस क्या है। तो दोस्तों, जब किन्हीं दो पक्षों के बीच का विवाद कोर्ट में पेंडिंग होता है अर्थात कोर्ट केस चल रहा होता है, उस समय कोर्ट द्वारा अप्लीकेंट या अपोजिट पार्टी या केस से रिलेटेड किसी भी व्यक्ति को कोर्ट के समक्ष उपस्थित होकर अपना पक्ष रखने के लिए नोटिस जारी करता है। कोर्ट द्वारा जारी इस नोटिस को ही कोर्ट नोटिस के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि advocate notice और कोर्ट नोटिस में अंतर क्या होता है। तो दोस्तों, advocate notice में एडवोकेट अपने क्लाइंट की समस्या को कोर्ट के बाहर सुलझाने के उद्देश्य से अपोजिट पार्टी को लीगल नोटिस भेजता है, जबकि कोर्ट नोटिस में जो मामले होते हैं उसमें दोनों पार्टियों के मध्य केस कोर्ट में रजिस्टर हो जाता है। जो पार्टी कोर्ट में निर्धारित तिथियों पर सुनवाई के लिए उपस्थित नहीं होती है उन्हें कोर्ट द्वारा कोर्ट नोटिस भेजा जाता है।
तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि advocate notice से क्या फ़ायदे होते हैं और हमें advocate notice क्यों भेजनी चाहिए। तो दोस्तों, यदि आप अपनी समस्या समाधान के उद्देश्य से एडवोकेट से मिल लेते हैं और एडवोकेट चेतावनी वाला लेटर अर्थात लीगल नोटिस अपोजिट पार्टी को भेजता है कि या तो आप समझौता करें और हमारी प्रॉब्लम को दूर करें, नहीं तो हम कोर्ट जा रहे हैं या जा सकते हैं। हो सकता है कि आपकी जो अपोजिट पार्टी है लीगल नोटिस की बात मान ले और वह प्रॉब्लम का सलूशन कोर्ट के बाहर करने के लिए तैयार हो जाए, जिससे जो आपकी समस्या है उसका समाधान जल्दी हो जाता है और आप बेवजह की कोर्ट कचहरी की जो भाग दौड़ है उससे बच जाते हैं। एडवोकेट फीस आपकी बच जाती है और कई तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं उनसे आप बच जाते हैं, फ़ायदे में रहते हैं। इसलिए सदैव ध्यान रखें, always better you should go advocate notice in the beginning that you can avoid litigation. तो दोस्तों, हमारी जो अगली वीडियो है लीगल नोटिस की ड्राफ्टिंग कैसे करें उसे ज़रूर देखिएगा और वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।